जी हाँ दोस्तों पाकिस्तान की सरकार ने दिगज बॉलिवूड अभी नेता यानि दिलीब कुमार और राजकपूर के पूराने घरों की कीमत को तैय कर दिया है इसमें दिलीब कुमार के घर की कीमत लगाई है लगभग 80,50,000 और राजकपूर के घर की कीमत को आंका गया है डेड़ करोड सिंप्टम्बर महीने में परदान मंतری इमरान खान ने ग्राईराजी से ये रिक्वेस्ट की थी की इन दोनों एतिहासिक इमारतों का सरक्षन किया जाए और इनके बाद इन्हें खरीदने का फैसला किया गया पेशावर के प्रमुख इलाकों में स्थित इन दो इमारतों को पाकिस्तान सरकार खरीदने की गोशना कर चुकी है पेशावर के एक युनिवर्सिटी की रिपोर्ट के मताबिक दिलीब कुमार के चार मरला में बने इस घर की कीमत 80,50,000 रुपे लगाई गई जबकि राज कपूर के घर की कीमत 1,5 करोड लगाई गई पुरा तात्व विभाग ने सरकार के इन दोनों एतिहासिक इमारतों को खरीदने के लिए 2 करोड रुपे जारी कर दी है इनी इमारतों में भारती सिनेमा के दिगज कालाकार दिलीब कुमार और राज कुमार का जनम हुआ था और विभाजन से पहले उनकी शुरुवाती परवरिश भी यहीं पर हुई थी अबिनेता दिलीब कुमार का करीब 100 साल पुराना ये घर इसी इलाके में मौजूद है इसकी हालत फिलहाल सही नहीं है लेकिन 2014 में नवाज शरीफ सरकार ने इसे राष्ट्रिय दरोहर गोशित भी कर दिया था खार ने कहा था कि इन दोनों एतिहासिक इमारतों के मालिकों ने कई बार इसे तोड़ कर कमर्शिल प्लाजा बनाने की कोशिश की है लेकिन ऐसे सभी परियासों को रोग दिया गया क्योंकि पुरा तत्व विभाग इन्हें इतिहासिक मान चुका है और इसी कारणों से इन्हें बचाना बहुत जरूरी है नेक्स्टने लाइफ से अकाश की रिपोर्ट